Namaskar Doston, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि आज जो हमारे भारत देश में बेरोज़गारी है, क्या ये आज ही है या फिर इसका कोई इतिहास भी है, पहले भी बेरोज़गारी रहे हैं कि नहीं रहे हैं। तो चलिए बात करते हैं history of unemployment in India. तो इसके बारे में मैं आपको सिर्फ एक बेसिक आइडिया ही अभी दूंगा। हमारे भारत देश में जो बेरोज़गारी है वो बहुत पहले से चली आ रही है, कम ज़्यादा। इसके लिए मैं कुछ मूवी देखा था और मुझे लगता है कि शायद आप भी देखे होंगे। कुछ फेमस मूवीज़ के बारे में बात कर लेते हैं जो बॉलीवुड के द्वारा है। आ, एक 1954 में ही नौकरी Kishore kumar का मूवी है, उसका तो नाम ही है नौकरी, तो आपको समझ में ही आ रहा होगा कि unemployment के बारे में ही होगा। उसके बाद 1955 में Shree 420 Raj Kapoor जी के द्वारा जो आया था, उसमें भी दिखाया गया था कि वो नौकरी के लिए उस वक्त परेशान हो रहे थे। 1974 Roti Kapra Makaan, ये बहुत फेमस मूवी है, लगता है आप देखे होंगे। उसमें Amitabh Bachchan का एक सीन है जिसमें बोला जाता है कि वो तब भी नौकरी के लिए परेशान था। फिर 1990 घर घर Ghar ho to सॉरी Ghar ho to aisa Anil Kapoor का मूवी है, उसमें भी नौकरी के लिए परेशान। और यही सब नहीं, और भी बहुत सारे मूवीज़ है जिसमें ना unemployment को लेकर दिखाया गया है। ये असल में उस समय का दौर, उस दौर को दर्शाता है, जो था वो दर्शाता है। और अभी की बात तो आप जानते ही हैं। अभी NSSO एक प्रतिष्ठित ऑर्गेनाइजेशन है जो बता 2017-18 में एक रिपोर्ट निकाला था National Sample Survey of India का। तो उसमें बताया गया था कि जो भारत में जो है पिछले 45 साल से सबसे ज़्यादा बेरोज़गारी दर है, 6.1% ऐसा बताया गया था। और ये सब परसेंटेज की बात तो दूर की बात होती है, ये तो महसूस करने वाली बात है। आप खुद भी ये सब महसूस कर रहे होंगे, आसपास जो देख रहे होंगे, जो सुन रहे होंगे, जो समझ रहे होंगे, उससे तो आपको लगता ही होगा जो क्या हालत है बेरोज़गारी की। तो इसके इन सब के लिए जो है ये जो कुछ मूवीज़ वगैरह सब जो है और कुछ जो होंगे जो मुझे बेहतर लगेंगे उन सब का मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, जो आप वहाँ से ये मूवी वगैरह सब जाके अपना देख सकते हैं, जिससे आपको एक unemployment का एक आ, सही में मायने समझ में आएगा कि उस समय में भी ऐसा था। और साथ में ये तो हो गया, चलिए मूवी सब की बात अपनी हो गई। ऐसे जो है भारत में unemployment जो है जितनी आज जितना आज किल्लत है unemployment को लेकर, जितनी आज भयावह unemployment है, उतना आज से पहले कभी नहीं रहा था। कम ज़्यादा थे, लेकिन आज जो है वो बहुत ज़्यादा है। 2021 में unemployment दर बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा। जवाहरलाल नेहरू का जब सरकार था तब भी unemployment की मार थी, इंदिरा गांधी हो तब भी थी, हर सरकार में जो है, और अभी की सरकार में तो है ही। तो ये हर सरकार में unemployment एक बड़ा मुद्दा रहा है और कम ज़्यादा हर सरकार इस चीज़ से गुजरती ही है unemployment को लेकर। लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता है कि इसे छोड़ दिया जाए, इसे सुधारना भी सरकार के हाथ में है। सरकार की अपनी नीतियाँ होनी चाहिए और इन सब के नीतियाँ है भी, लेकिन वो नीतियाँ कितनी कारगर है ये आप हम जानते ही हैं। तो इन सब के बारे में जो डिटेल्स होगी वो मैं कुछ मूवी वगैरह, कुछ रिपोर्ट वगैरह, कुछ लिस्ट वगैरह सब जो है वो मैं नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वो आप वहाँ से देख सकते हैं। और ये मैंने आपको एक बेसिक समझ दिया जो unemployment का क्या इतिहास रहा है। उम्मीद करते हैं कि आपको थोड़ी बहुत ये ठीक लगी होगी। और आने वाले वीडियोस में जो है, अभी वर्तमान में जो unemployment की क्या स्थिति है इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद, इसी तरह से जुड़े रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।